जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Guruji world exam study platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। आज की सुपर फास्ट वीडियो में आज के टॉप करंट अफेयर को ट्रेंड कराएँगे और लास्ट में टॉप जीके के क्वेश्चंस भी हमने इस वीडियो में लिए हैं। तो चलिए बिना रुके इस वीडियो में आगाज करेंगे पहले क्वेश्चंस के साथ। हाल ही में केंद्र सरकार ने गरीब कल्याण अन्न योजना को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? जो गरीबों के लिए एक अन्य योजना फ्री में राशन मिल रहा था, उसको मोदी सरकार ने छह महीने के लिए बढ़ाया है। ये छह महीने कब तक के लिए बढ़ाया ये भी जान लेते हैं। तो सितंबर 2022 तक इस स्कीम को बढ़ाया गया है। ध्यान ये भी रहे, उत्तर प्रदेश से लेकर अन्य अन्य राज्यों में इसकी समय सीमा अलग है। साथ ही साथ इसमें क्या मिलेगा आपको फ्री में ये भी हम जान लेते हैं। देखिए, पहले तो आपको ये जानना चाहिए कि इसका जो नाम है, इस योजना का जो पूरा नाम है वो क्या है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। मुफ्त राशन के रूप में क्या मिलेगा? तो आपको मैं बता दूँ कि इस योजना के तहत प्रति व्यक्ति प्रतिमाह पांच किलो अनाज प्राप्त करेगा। साथ ही साथ मैं ये भी आपको बताऊँ कि केंद्र सरकार ने गरीब कल्याण अन्न योजना, जिसे P M G K A Y कहा जाता है, छह महीने के लिए बढ़ाया है। यह योजना कब शुरू करी गई थी? 2020 में कोविड 19 के कारण जब कोरोना आया था उसमें करी गई थी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू, एक बेहतरीन टॉप लेवल का क्वेश्चन। हर बहन हर भाई से कहना चाहता हूं मैं कि Guruji world exam study पर अगर आप कोई बच्चा कोई प्लेटफॉर्म पर नया परिवार हमारा है, बहन भाई सब्सक्राइब कर लें मात्र 10 मिनट के लिए। ये रोज सुबह 6 बजे वीडियो आती है करंट अफेयर को अपडेट कराने के लिए। एक दो घंटे की क्लास नहीं, 10 मिनट के अंदर फटाफट। दूसरा क्वेश्चन, टेस्ट रैंकिंग में निम्नलिखित में कौन सा भारतीय खिलाड़ी नंबर वन ऑलराउंडर बन गया है? तो सभी बहनों से, सभी भाइयों से जो सब्सक्राइब किए हैं उन सभी का दिल से धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। तो इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा रविंद्र जडेजा के साथ। आप सभी को बता दूँ, रविंद्र जडेजा जो है भारतीय खिलाड़ी जो है नंबर वन ऑलराउंडर बन गए हैं टेस्ट रैंकिंग में पूरे वर्ल्ड क्राइटेरिया में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। हाल ही में स्विस ओपन बैडमिंटन 2022 का खिताब किसने जीता है? देखिए, ये भी कहीं ना कहीं एक गर्व की बात है। स्विस ओपन 2022 जो एक बैडमिंटन खेल से संबंधित है और इस स्विस ओपन को जीता है पीवी सिंधु ने। आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ। आपको बताना चाहेंगे, एक स्क्रीनशॉट आप ले लो सभी खेल और पुरस्कार के। यहां से आपको छह ऐसे पुरस्कार देखने को मिलेंगे जो एग्जाम में ट्रेंड कराए जाएंगे और उनमें से एक क्वेश्चन एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी है।
अगर क्वेश्चन में कल को ये पूछे कि सैयद मुश्ताक जो ट्रॉफी है वो किसने जीती है इस साल की, तमिलनाडु ने। विजय हजारे ट्रॉफी किस राज्य ने जीती है? हिमाचल प्रदेश ने। अंडर 19 एशिया कप 2021 यानी 22 का तो लास्ट में बात होगी, तो अभी फिलहाल ये आपको जानना जरूरी है, यही दो साल तक पूछा जाएगा भारत ने। फार्मूला वन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 किसने जीता है? तो मैक्स वर्स्टापेन। हॉकी जूनियर विश्व कप अर्जेंटीना ने जीता है और विश्व शतरंज चैंपियनशिप मैक्स कार्लसन ने जीता है, यानी मैक्सन कार्लसन ने, ठीक है ना, याद रखिए। अगला, हाल ही में किस राज्य में आदि बाजार का उद्घाटन किया गया है? आदि बाजार कहां पर लगा है, इसका उद्घाटन किया है, किस राज्य में किया गया है? आपको मैं बता दूं ये राज्य है दोस्तों गुजरात। कोई भी क्वेश्चन, कोई बहन कोई भाई अपना कॉपी या पेन लिए बैठा है, बैठी है, तो उसको क्वेश्चन लिखिए और उसका आंसर वन लाइनर में लिख लीजिए फटाफट। ये क्यों? ये रोजाना सुबह छः बजे करना है। ये ऐसा करना है क्योंकि जब एग्जाम हो तो इस ये नोट्स आपका जो पतला नोट्स बना रहे हो रोज या बना रही हैं आप, इसको रिवीजन कर पाओ, है ना, तो उस समय आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, नहीं तो फिर किताबें पलटोगे पलटेंगी आप, कुछ नहीं होने वाला। चार पॉइंट और जानने चाहिए। गुजरात की जब बात हुई है तो गुजरात राज्य की सबसे लंबी नदी है भादर नदी। गुजरात राज्य का सबसे प्रमुख बंदरगाह है कांडला बंदरगाह। गुजरात का महत्वपूर्ण उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग। गुजरात राज्य का प्रमुख मेला है कच्छ महोत्सव। और गुजरात राज्य जो है दोस्तों वो सबसे क्या है, सबसे जो है लंबी तटरेखा वाला राज्य भी है, ठीक है ना। चलिए, हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को अबू धाबी के यस आइसलैंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? अबू धाबी के यस आइसलैंड का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? यह भी बहुत बड़ी बात है और उम्मीद करता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लिख लोगे। रणबीर कपूर हो जाएगा। लेकिन मुझे लगता है कि आपको चार से पांच क्वेश्चन और जानने चाहिए जिसका स्क्रीनशॉट आपको लेना पड़ेगा और उसको नोट करना पड़ेगा। जो क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी नहीं, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये दो क्वेश्चन जो है ना ये बहुत जरूरी है, पूछे जा सकते हैं। उत्तर प्रदेश में ओडीओपी ये भी बहुत ज़्यादा चर्चे में रहती है कंगना रनौत अपने स्टेटमेंट के लिए, तो इसको याद कर लीजिए कि उत्तर प्रदेश ओडीओपी योजना कंगना रनौत है इसके ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है ना। फिनो पेमेंट बैंक पंकज त्रिपाठी है। उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार है। अरुणाचल प्रदेश के ब्रांड एम्बेसडर संजय दत्त हैं। बात हुई है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और ये गोमती नदी के किनारे है। बात हुई है उत्तराखंड की, तो राजधानी देहरादून है और फ्लावर्स वैली भी देहरादून में है, फूलों की घाटी भी देहरादून में है। बात हुई है अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश को नेफा नगर के नाम से जाना जाता है, नेफा नगर के नाम से जाना जाता है और इसकी जो राजधानी है वो ईटानगर है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ integrated command and control centre का उद्घाटन किया है?
Integrated command and control centre का जो उद्घाटन किया है, ये किया है चंडीगढ़। चंडीगढ़ वो राज्य है तो चंडीगढ़ वो राज्य है, राज्य ही कह सकते हैं, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश। और केंद्र शासित प्रदेश के साथ साथ यह एक राजधानी भी है, यह एक शहर भी है। तो चंडीगढ़ पंजाब और हरियाणा की संयुक्त राजधानी है, ये आपको याद रखनी है। हरियाणा में दुग्ध अनुसंधान केंद्र है, करनाल में है। हरियाणा में सबसे, अगर क्वेश्चन में पूछा कि भारत में सबसे कम वृक्ष किस राज्य में है, तो कम वृक्ष जो है वो कहाँ पर है? यचार में है, हरियाणा में है। और सबसे ज़्यादा जो वृक्ष अगर देखे जाते हैं तो मध्य प्रदेश में है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने 27 मार्च को सैन्य परेड के साथ सशस्त्र सेना दिवस मनाया? 27 मार्च को सैन्य परेड के साथ सशस्त्र सेना दिवस मनाया है, वो है म्यांमार। बात हुई है दोस्तों म्यांमार की। म्यांमार अगर भारत ये है दोस्तों, देखिए भारत अगर ये है तो म्यांमार है कहां पर? पूर्वी क्षेत्र में। अगर दोस्तों देखा जाए तो अराकान योमा जो पहाड़ी है, ये पूछ लेता है कभी-कभी अराकान योमा पहाड़ी किन दो देशों को अलग करती हैं या मिलाती हैं, तो यह म्यांमार और भारत को मिलाती हैं। अराकान योमा पहाड़ी कहाँ है ये पूछे किस देश में है, तो म्यांमार में है। म्यांमार की अगर बात हुई है तो म्यांमार में एक राजधानी यानी म्यांमार की राजधानी आपको मैं बता दूं, म्यांमार को बर्मा देश के नाम से जानते हैं। म्यांमार थाईलैंड से लगा हुआ है। म्यांमार दोस्तों इसकी राजधानी है नेई पेताव, सही नहीं लिखा है कोई बात नहीं। मुद्रा क्या है इसकी क्यात है, वो भी कौन सी? म्यांमारियन क्यात। इरावती को हम इरावती नदी भी कहते हैं, जो बर्मा की एक यानी बर्मा जो है म्यांमार की एक प्रमुख नदी है। अगला, हाल ही में जेफ कार्सन का निधन हुआ है, वो कौन थे? जेफ कार्सन एक ऐसा व्यक्तित्व माना जाता है जो एक संगीतकार हैं, यानी ऑप्शन बी जाएगा। इसको ज़्यादा आपको याद करने की आवश्यकता नहीं क्योंकि निधन से एक क्वेश्चन पूछ लेता है, इसलिए निधन की एक वीडियो आपको बना देंगे, सभी पुस्तक की एक वीडियो करंट अफेयर की बना देंगे, सभी दोस्तों पुरस्कार की एक वीडियो बना देंगे, सभी मुख्यमंत्री की, सभी राज्यपाल की एक वीडियो बना देंगे और उसकी फ्री में पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर दे देंगे। टेलीग्राम पर पीडीएफ आपको मिल जाती है, इसलिए सर्च करें जी you are you J I एक space W O R L D, इतना सही सही अक्षर देख लें, ऐसा लोगो मिलेगा, सर्च कर लें फ्री में पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए। अच्छा, रही बात यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट की, तो तुरंत लिख लीजिएगा कि कौन कौन से निधन हुए हैं। लता मंगेशकर का निधन हुआ है, वो किससे संबंधित थी, तो ये पूछ सकता है, वो सिंगर थी, सबको पता है। सेन वार्न का निधन हुआ, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछेगा, हार्ट अटैक से मृत्यु हुई है, क्रिकेटर, और दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया, कैसे मृत्यु हुई है ये मुझे थोड़ी कम जानकारी है, लेकिन यही कहा जाता है कि एक हार्ट स्ट्रोक आया है दोस्तों, हार्ट अटैक आया है। बेहतरीन खिलाड़ी दोस्तों, दुनिया का एक ऐसे खिलाड़ी में शुमार था, नंबर वन खिलाड़ी हम कह सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना, क्योंकि वो अपने एज के नंबर वन के हिसाब से सेन वार्न बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी रहा ऑस्ट्रेलिया का, कैनबरा इसकी राजधानी है। बिरजू महाराज कथक नृत्य और प्रवीण कुमार सोबती अभिनेता महाभारत में, नारायण देवनाथ कार्टूनिस्ट पद्मश्री से नवाजे गए, आर सी लोहाटी पूर्व मुख्य न्यायाधीश पैंतीस में थे।
नौवां नंबर, हाल ही में दुबई एक्सपो में तेजस स्किलिंग परियोजना शुरू करी गई है। ये दुबई एक्सपो में तेजस स्किलिंग परियोजना जो शुरू करी गई है, ये किसने की है? ये करी गई है अनुराग ठाकुर के द्वारा, यानी ऑप्शन जाएगा भैया डी के साथ। अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत और किस देश ने मत्स्य पालन पर पांचवीं कार्यकारी समूह की बैठक की है? मत्स्य पालन की बात अगर करी जाती है तो यहाँ पर आपको मैं बता दूँ, एक गुलाबी क्रांति होती है जिसमें झींगा मछली की क्रांति की बात करते हैं। झींगा मछली का जो उत्पादन होता है वो गुलाबी क्रांति में होती है। इसी तरीके से नीली क्रांति में मत्स्य पालन होता है। इसी तरीके से अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो ये श्रीलंका हो जाएगा, क्या ऑप्शन जाएगा बी के साथ। अब दोस्तों भारत और श्रीलंका के मध्य मत्स्य पालन पर एक क्या हुई है, बैठक हुई है। ये अगर क्वेश्चन आ जाता है तो मुझे उम्मीद है कि आप गलत नहीं करेंगे। साथ ही साथ बात हुई है श्रीलंका की, तो राजधानी है कोलंबो और इसकी दो राजधानियां हैं, अभी नई नई राजधानी बनी है श्री जयवर्धनेपुरम कोट। और अगर बात करें राष्ट्रपति तो यहाँ पर राष्ट्रपति है राजपक्षे हैं, गोतबया राजपक्षे, मुद्रा श्रीलंकाई रुपया है और प्रधानमंत्री महिंद्रा राजपक्षे हैं। ठीक है ना, अपडेट हो जाना, कोई चीजें अगर अपडेट करनी है तो तुरंत अपडेट कर लिया करो, आप ब्रिलियंट बच्चे हो। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक और चीज आपको मैं बता दूँ कि भारत और श्रीलंका जो अलग होता है वो पाक स्टेट के द्वारा अलग होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। हिंद महासागर के क्षेत्र में अवस्थित है। हाल ही में भारतीय नौसेना के किस जहाज को प्रतिष्ठित प्रे, प्रे, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट्स कलर्स के नाम से सम्मानित किया गया? अब ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि जो भारतीय नौसेना है यानी Indian navy, Indian air force, Indian navy and Indian army, ये तीन ऐसे भारतीय सेना के एक ऐसे गणक हैं जिनका सर्वोच्च सेनापति होता है भारत का प्रेसिडेंट होता है, भारत का राष्ट्रपति होता है। और नौसेना में एक जहाज है जिसको एक सम्मान मिला है प्रेसिडेंट्स कलर्स, और ये सम्मान मिला है आईएनएस वलसुरा को, इसलिए ऑप्शन जाएगा बी के साथ, है ना। चलिए वीडियो को लाइक जरूर कर देना। Guruji world exam study पर देखने वाली हर बहन, देखने वाला हर भाई और गृहिणी हमारा एक संयुक्त परिवार है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में बीसवीं राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहां पर शुरू हुई है? पैरा चैंपियनशिप जो शुरू हुई है दोस्तों, उसका आपको सत्र याद रखना है, कौन सा है, बीसवां है। घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो अभी हुआ है वो कौन सा है, तो ऐसे भी ऑप्शन में दे सकता है बीसवां, बाईसवां, चौबीसवां, है ना, क्वेश्चन कठिन करने के लिए। यह आंसर हो जाएगा दोस्तों उड़ीसा। अब मैं बात करता हूं उड़ीसा की राजधानी सबको पता है भुवनेश्वर। राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप बीसवां संस्करण आयोजित हुआ है। कहाँ हुआ है? कलिंग स्टेडियम। ये कलिंग स्टेडियम कहाँ पर है? उड़ीसा में है। और ये 28 से 31 मार्च, एक बार ये डेट खत्म कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन और पूछ सकता है, भितरकनिका नेशनल पार्क किस राज्य में है? उड़ीसा में है। अगला, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पुनर्निर्मित यादाद्री मंदिर का उद्घाटन किया है? एक मंदिर है, पुनः निर्मित किया गया है, पुनः बनवाया गया है। यादाद्री मंदिर जो है, इसका उद्घाटन हुआ है कहाँ पर? तेलंगाना में हुआ है। तेलंगाना दोस्तों वही राज्य है जो आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था 2014 में इसे अलग हुआ था, जून दो जून 2014 को, ठीक है ना। मैं इसको कई बार बता चुका हूं, भाषा के आधार पर अलग हुआ था। इसके साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसके एक्स्ट्रा फैक्ट, यह मंदिर जो है, ध्यान दीजिएगा किसने इसका उद्घाटन किया। इसका उद्घाटन किया है लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी के गर्भगृह का उद्घाटन किया गया है। ये जो है किसने किया है ये कमेंट कीजिएगा। और कमेंट करने की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों सिंपल सी बात है, वहां पर मुख्यमंत्री और गवर्नर ज्यादातर भाग लेते हैं। फिलहाल जो शामिल हुआ था यहाँ का मुख्यमंत्री वो है के चंद्रशेखर राव, ठीक है। मंदिर वास्तुकला की द्रविड़ और काकतीय शैली दोनों का एक संकलन प्रदर्शित होता है। क्यों? क्योंकि काकतीय और दोस्तों द्रविड़ शैली इस मंदिर में देखी जाती है। यह क्वेश्चन हिस्ट्री के परिदृश्य से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, हाल ही में राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया गया, यानी कब मनाने का निर्णय लिया गया, मनाया गया नहीं, ध्यान दीजिएगा, आज ही ऐसा या एक फैसला हुआ है। भूपेंद्र यादव एक पर्यावरण मंत्रालय के साथ जुड़े हुए और उन्होंने ये कहा है कि अब हर वर्ष यानी इस साल 2022 से हर साल 5 अक्टूबर एक ऐसी डेट निश्चित कर दी है कि अब हर साल 5 अक्टूबर को क्या होगा, डॉल्फिन दिवस मनाया जाएगा। मतलब 2022 में इसे निश्चित किया गया है। अब यह क्वेश्चन एक और बढ़ गया, मतलब एक क्वेश्चन जीके में और बढ़ा दिया हर साल के लिए। 25 में पूछा जाए चाहे 26 में पूछा जाए, एक तो ये बढ़ा दिया और दूसरा क्वेश्चन जीके का यहां से ये बढ़ा दिया फालतू में कि डॉल्फिन दिवस किस वर्ष से शुरू किया गया था, 2022, है ना। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। National board for wild life जिसको एनबीडब्ल्यूएल कहा गया, उसने 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में नामित करने का यह निर्णय लिया। यह दिन जागरूकता पैदा करने पर केंद्रित होगा क्योंकि यह गंगा डॉल्फिन सहित डॉल्फिन संरक्षण का एक अभिन्न अंग है। हाल ही में विंग्स इंडिया 2022 में कोविड चैंपियन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? कोविड चैंपियनशिप पुरस्कार जो प्रदान किया है यह किया है कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड को। यानी यह जो पुरस्कार है विंग्स इंडिया 2022 कोविड चैंपियन पुरस्कार दिया गया है Cochin international airport limited. Relate करता है दोस्तों केरला से, राजधानी है तिरुअनंतपुरम। अच्छा, कोच्चि का जो एक जुड़वा शहर है वो कौन है? एर्नाकुलम। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आपसी व्यापार के लिए अमेरिकी डॉलर की जगह अपनी मुद्रा इस्तेमाल करने का निर्णय लिया है?
भारत ने किस देश के साथ आपसी व्यापार के लिए अमेरिकी डॉलर की जगह अपनी मुद्रा इस्तेमाल करने का निर्णय लिया है? दोस्तों मैं बता दूं, इस वीडियो में 21 क्वेश्चन करंट अफेयर के हैं और लास्ट में दो मिनट के अंदर जीके के रिवीजन को हम देखेंगे। आंसर जाएगा रूस के साथ। रूस की राजधानी है मास्को। और मैं बता दूं, इसका यूक्रेन के साथ बहुत बड़ा विवाद चल रहा है। यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की और रूस के राष्ट्रपति हैं पुतिन। हाल ही में broadcast audience research council India, जिसको बार्क इंडिया कहा जाता है, ये अलग इंडिया है, यानी एक अलग बार्क सिस्टम है। और ये बार्क सिस्टम वो वाला बार्क नहीं जो भाभा एटॉमिक वाला आप सोच रहे हो, जी नहीं, ये ब्रॉडकास्ट ऑडियंस है। और इसके नए अध्यक्ष चुने गए हैं शशि सिन्हा। तो ये क्वेश्चन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये दोस्तों ब्रॉडकास्टिंग से संबंधित है। ऑप्शन जाएगा भाई डी के साथ। हाल ही में भारतीय नौसेना के पश्चिमी नौसेना कमान ने प्रस्थान नामक अपतटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया है और वो कहां पर किया है? अपतटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया है ये दोस्तों नौसेना कमान ने प्रस्थान नामक। अब ये क्वेश्चन आपको दो तरीके से याद रखना है, एक तो कौन सा किया है प्रस्थान, किसने किया है, नौसेना ने, कहाँ किया है, ये किया है मुंबई में। और ये मुंबई की बात करी जाए तो ये मुंबई किसका पार्ट है, ये है दोस्तों महाराष्ट्र का पार्ट है, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। अगला, हाल ही में हुंडई मोटर ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? हुंडई मोटर ने दोस्तों अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है अदिति अशोक ने नियुक्त किया है, ऑप्शन ए चला जाएगा। हाल ही में विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया गया है? हाल ही में विश्व रंगमंच दिवस मनाया गया है दोस्तों 27 मार्च को मनाया गया है। जो टेलीविज़न पर हम लोग मूवी देखते हैं उसी में एक ऐसा साल, एक ऐसा दिन आता है जिसको 27 मार्च कहा जाता है। उस दिन हम वर्ल्ड रंगमंच दिवस के रूप में मनाते हैं। 27 मार्च को दुनिया भर में विश्व रंगमंच दिवस के रूप में मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान उन्नीस सौ बासठ से दुनिया भर में इस तिथि से मनाया जा रहा है, यानी इस सन से मनाया जा रहा है। विश्व रंगमंच दिवस पर पहला संदेश फ्रांसीसी नाटककार जीन कॉक्टिव ने लिखा था। यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलिए आज का अंतिम क्वेश्चन करंट अफेयर का। एशियाई क्रिकेट परिषद आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसका मुख्यालय दुबई में है, अध्यक्ष जय शाह का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए बढ़ाया गया? तो ये दोस्तों बढ़ाया गया है एक वर्ष के लिए, ऑप्शन सी जाएगा। चलिए अब हम जीके के टॉप लेवल के क्वेश्चंस को हम लगभग 25 से 30 क्वेश्चन देखेंगे मात्र दो मिनट के अंदर। हवा महल कहाँ पर है? जयपुर में है, राजस्थान में। ओजोन परत कहाँ पर अवस्थित है? स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल में। वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्नलिखित में किसके कारण होता है? क्षोभ मंडल, जिसको ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है। वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? नाइट्रोजन कितना है? 78 परसेंट है। सिख धर्म का संस्थापक किस गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक साहब को माना जाता है।
वर्षण का प्रकार नहीं है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, वर्षण का प्रकार नहीं है तो कोहरा। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड कहा जाता है? तो पीयूष ग्लैंड को। दक्षिण भारत में प्रवाहित होने वाली किस नदी का जो है थाला सबसे बड़ा है? मतलब यहाँ पर थाला का जो मतलब है दक्षिण भारत में ये कहा जाता है, जिसको डेल्टा कहा जाता है, गोदावरी। सस्य गहनता की दृष्टि से भारत का सबसे समृद्ध राज्य कौन सा है? तो यह है पंजाब। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा। विश्व के संपूर्ण धरातल क्षेत्र में कितने प्रतिशत पर कृषि योग्य भूमि है? ग्यारह परसेंट। किसने सबसे पहले यह कहा था कि पृथ्वी गोलाकार है? अरस्तु। नदियों में जल प्रदूषण की माप की जाती है तो ऑक्सीजन की घुली मात्रा, जिसको कहा जाता है BOD, biochemical oxygen demand. Almatti बांध किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है। रेड रिवर के डेल्टा क्षेत्र में स्थित नगर कौन सा है? तो हनोई, जो वियतनाम की राजधानी है। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? हीरा है, या अगर कोयला सौ परसेंट में बदल जाए तो हीरा बन जाता है। सबसे उच्च कोटि का जो कोयला होता है वो एंथ्रेसाइट होता है क्या? न्यूमर द्वीप निम्नलिखित में कहां पर स्थित है? तो बंगाल की खाड़ी में। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो रॉन्टजन ने किया था। पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय क्षेत्र में है? तो अरावली, जो भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। कौन सा पर्वतीय दर्रा लेह को श्रीनगर से जोड़ता है? तो जोजिला। पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए सर्च करिए Guruji world, G U R U J I space W O R L D, ठीक है ना, याद रखिएगा। कौन सा वेद गद्य व पद्य दोनों में मिलता है? तो यजुर्वेद। कौन सा? यजुर्वेद। और वेद कितने हैं? चार वेद हैं। कौन सा वेद भारतीय संगीत का वेद है? सामवेद है। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं। कितने सूक्त हैं? एक हजार अट्ठाईस। कितने मंत्र हैं? दस हजार छह सौ मंत्र हैं। वैदिक सभ्यता का निर्माता आर्य लोग थे। पंचम वेद किसे कहा जाता है? पुराणों को। वेद तो चार ही होते हैं, वैसे तो वेद त्रिवेद होते हैं, लास्ट का वेद अथर्ववेद है और पांचवा वेद माना जाता है पुराणों को, लेकिन पुराना तो खुद, पुराण तो खुद ही होते हैं अट्ठारह। पुराणों की संख्या कितनी है बेटा? अट्ठारह। उपनिषदों की संख्या कितनी है? एक सौ आठ। प्राचीनतम स्मृति कौन सी है? मनु स्मृति। नवीनतम स्मृति कौन सी है? देव स्मृति है। अष्टाध्यायी की रचना किसने करी? पाणिनि ने करी। तो ये वीडियो का एक सिलसिला रहता है हमारा छः बजे सुबह छः ए एम पर। हमें ये लगता है कि हर बच्चे को एक कम समय में ज़्यादा अप्रोच दी जाए। हम पूरी तरीके से ये कोशिश करते हैं कि करंट अफेयर के साथ साथ उसकी जीके भी मजबूत करा दी जाए। दो मिनट हम जीके पर देते हैं, बाद बाकी हम करंट अफेयर के सुपर फास्ट सेशन में सेशन में चलते हैं। कोई भी वीडियो में समस्या है उसके लिए खेद है, लेकिन कोशिश यही की जाती है कि रोज़ाना चीज़ों को बेहतर ढंग से आपको बताया जाए, फालतू की बातें कम, चीज़ों को सटीक और फंडामेंटल के साथ बताना। Love you guys, thanks for watching video Guruji world exam study. आप सभी के माता पिता को मेरा जय हिंद, इंकलाब जिंदाबाद। सब्सक्राइब करने के लिए परिवार का धन्यवाद।